इस वीडियो में मैं बहुत जादे स्पेसिफिकेशन्स या जो पीपर्स वाली बातें वह नहीं करूंगा जो मुझे को फील हो रहा है वह मैं आपको बताऊंगा महिंद्रा अपने एक्ष्यूवी के लिए जानी जाती है और एक्ष्यूवी में टॉप पे है जैसे कि स्कॉर्पियो बोलेरो और एक्ष्यूवी 500 काफी अच्छा कर चुकी है मार्केट में आज देखते हैं एक्ष्यूवी चला के यह कैसी है अब है है हम महिंद्रा के शिवन 7500 मैनुवल पेट्रोल काड़ी ड्राइब कर लेते हैं घुसते ही मैं फिल कर पा रहा हूं कि इसमें घुसना बहुत ही आसान है एसी ओली प्रॉब्लम होती है थोड़े हुआट पे होती है चड़ चड़ते समय फोड़ी प्रॉब्लम होती है जरली उनको जो सड़ान या फि कि आप कौन से गेर में कब रहें, आज मैनुवल चलाते हैं, नेक्स टाइम हम चलाएंगे आटोमाटिक तो पहली चीज यह है कि गेर शिफ्टिंग बहुत स्मूध है, अगर विजिबिल्टी की बात करें तो मैं सभी तरफ बहुत ही क्लियरली देख पा रहा हूं, थोड़े हाइट में सिटिंग है, तो विजिबिल्टी काफी अच्छी आरी है सब तरफ से, और जित्ती बड़ी ग गाड़ी है, हैंडल करने पर महुत ही कमफर्टेबल है, तो अभी हम चला रहे है, एक सेवन मैनुवल और इसमें क्रूज कंट्रोल दिया हुआ है, इसमें आपको एड़ाप्टिव क्रूज कंट्रोल तो नहीं मिलेगा, जो कि सफिशेंट होता है जनरली, और अगर आप एक लेवल उपर जाना चाहते हैं, तो एड़ास आपको आटोमेटिक में ही मिल पाएगा, क्लज लाइट है, छोड़ा सा हलका सा ट्रेवल मुझको ज्यादा लग रहा है, बट बहुत ही लाइट क्लज है, इसमें एक्सलेटर भी अभी मैं कुछ गाड़ियां चला रहा था, जि जो एक लॉंग ड्राइव की कार में होनी चाहिए, स्टेरिंग का कंट्रोल भी काफी सही है, मैं पूरा फील कर पा रहा हूँ, कहां पे गाड़ी जा रही, कहां पे मैं ले जाना चाहता हूँ, और सिक्स्टी की स्पीड में स्टेरिंग भी बहुत जादा हाड़ नहीं है, लेंड चेंज करते समय मुझे एक चीज पता जली, इसमें ब्लाइंड यू मॉनिटरिंग सिस्टम है, जैसे आप इंडिकेटर देते हैं, यहां स्क्रीन पे आपको कैमरे से दिखाने लगता है कि ब्लाइंड स्पॉर्ट में कोई गाड़ी तो नहीं है, जो काफी अच्छा रेशियो भी बहुत ही कमफर्टेबल है, हाइवे ड्राइविंग और सीटी ड्राइविंग दोनों के ही साब से, एसी का फैन साइलेंट है, कई गाड़ियों में होता है, बहुत ज्यादा नॉजी होता है, एसी का फैन ज्यादा ब्लोर स्पीड पर इढ़ना कर पाता है, इस जुरू के स्टार्टिंग टेस्ट ड्राइव के बाद, इसका रिवर्स गेर आप देख सकते हैं, फ्रंट में है, इस नॉब के साथ उपर करके आप लगा सकते है, रिवर्स गेर, तो अभी इंगेज हो गया, कैमरे की क्वालिटी काफी अच्छी है, बस इसमें एक वन टच का फीचर, तो भाई, मोयंग फर्मा भी आया है, हमारे साथ, कार का टेस्ट ड्राइव रिव्यू करने, अगर हमारा भी रिव्यू देखना है आपको, तो हमारा चैनल भी देख सकते हो, डिस्क्रिप्शन भी आदे देंगे, ट्रैवल व्लॉग से रिलेटेड मेरे चैनल है और दूसरा मैं आटोमोटिफ कंटेंट भी डालता हूं, तो अगर आपको पसंद है, यह सब दोनों कंटेंट तो मेरे चैनल में आकर देख सकते हो, पसंद आया, तो लाइक कर देना, सब्सक्राइक को देना चैनल को, मेरे नाम को चैनल है मायंग फर्मा, बड़े लोगों क एस्यूवेज में चड़ने में दिक्कत होती है, बट इसके साथ ऐसा नहीं है, बहुत एजली हम पसंदर साइड से भी उदर सकते हैं, देखे, डारेक्ली मैं नीचे रख दिया, कोई भी स्टेप के जरूरत नहीं है, तो तैंक्यू स्विवनात मोटर्स जो हमको किया, यह गाड़ी ही, और हम फ्यूचर में भी यहां पे कॉंटेक करते रहेंगे, जो भी गाड़ी है यही से लेंगे महिंद्रा की, खास तोर पे थार ले ले लो, एक्सवी 300 ले लो, सारी गाड़ियां भी टॉप में चल रही है, महिंद्रा की ही, बेस्ट अगर शोरू मे जिसका नाम है Dr. Gadget